कल संसद में Rahul Gandhi और anurag thakur के बीच Rahul Gandhi की जाति को लेकर मुद्दे पर आज बहुत बड़े फिल्म प्रोड्यूसर vivek ranjan agnihotri का जवाब आया है। तो vivek ranjan agnihotri लिखते हैं, जाति जनगणना एक भयावह राजनीतिक हथकंडा क्यों है? मैं अपनी फिल्म the Delhi files को लेकर बेहद व्यस्त हूँ, इसलिए राजनीति में जो कुछ हो रहा है उस पर करीब से नज़र नहीं रख पा रहा हूँ। हालांकि कल रात मैंने Rahul Gandhi का भाषण देखा और एक बड़ी समस्या है, यदि जातियों के प्रति चिंता वास्तविक होती तो मैं इसे स्वीकार कर सकता था, लेकिन ये केवल हिंदू वोटों को विभाजित करने और सत्ता हासिल करने के लिए किया गया। इस भयावह अभियान के केंद्र में जातियां नहीं बल्कि narendramodi हैं। यह मोदी केंद्रित है, जाति केंद्रित नहीं, इसलिए यह वास्तविक नहीं है, यह भयावह है। उसकी वजह यह है, जब बीजेपी ने राम आंदोलन शुरू किया तो वह राजनीतिक होने के साथ वास्तविक वैचारिक लड़ाई भी थी। भाजपा आरएसएस के सदस्य इसी तरह बनाए जाते हैं, यह उनके डीएनए में है। उन्होंने सभी हिंदुओं को एकजुट करते हुए एक जोशीली लड़ाई लड़ी और जीत हासिल की, जो पूरे देश के लिए अच्छा था। सेकंड पॉइंट, Rahul Gandhi का जाति जनगणना अभियान बीपी सिंह के खतरनाक मंडल कमीशन अभियान की याद दिलाता है। अपनी कुर्सी बचाने के लिए राजा साहब बीपी सिंह ने जाति की राजनीति का यह खतरनाक दाव बिना इस पर विश्वास किए खेला। इसका परिणाम यह हुआ कि जाति के मोर्चे पर समाज स्थायी रूप से क्षतिग्रस्त हो गया। Rahul Gandhi और जाति के मुद्दों के बीच कोई ब्रांड फिट नहीं है, यह सब फर्जी है जिसका उद्देश्य सत्ता हथियाना है। Rahul Gandhi जाति और वर्ग के कुलीन हैं और वह जाति ध्रुवीकरण का उपयोग केवल एक राजनीतिक उपकरण के रूप में कर रहे हैं, न कि जातियों के प्रति सहानुभूति के रूप में। अन्यथा वह पारंपरिक हलवा समारोह पर जाति मीम क्यों बनाएंगे? यह अभियान अराजकता, अराजकता और संघर्ष पैदा करेगा, समाज को विभाजित करेगा और इसे रहने लायक नहीं बनाएगा। यह बिल्कुल वही है जो अर्बन नक्सल चाहते हैं। हम the Delhi files के लिए पिछले पाँच वर्षों से भारत के विभाजन और विखंडन पर शोध कर रहे हैं। मुझे पता चला है कि जिन्ना धर्मनिरपेक्ष थे और गांधी की सांप्रदायिक राजनीति का विरोध करते थे, लेकिन जब जिन्ना गांधी की लोकप्रियता को चुनौती नहीं दे सके तो उन्होंने धर्म का कार्ड खेला और भारत का विभाजन हो गया। बाकी इतिहास है, Rahul Gandhi वही दोहरा रहे हैं जो जिन्ना और वीपी सिंह ने किया था। यह राजनीति की सबसे आसान चाल है। हिंदुओं को यह कभी नहीं भूलना चाहिए कि हमारा सब कुछ भारत ही है। भारत तभी आगे बढ़ेगा जब हम एकजुट होंगे। भारत तभी सुरक्षित, संरक्षित और सुदृढ़ होगा जब हम सब एकजुट होंगे। पिछले लगभग एक दशक में हम पहले से कहीं अधिक एकजुट हुए हैं, जिसके लिए सौ वर्षों का बलिदान हुआ है। इस एकता को मत खोना। यह narendramodi की परीक्षा नहीं, यह हर हिंदू की परीक्षा है। कृपया असफल ना हो। तो इस तरीके से vivek ranjan agnihotri Rahul Gandhi के लिए लिखते हैं। हालांकि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।